किने में और दो किसरहमेरा मुन्ना मुन्नी का मन में डाउट है ना कि सरकर पर्जेंट ऐन्स पास्ट का त्रिफट्ट्रेंस तो पर्जेंट ऐन्स मेरा लास्ट वीडियो में जा कर आप अच्छे से पढ़ लो, ए ए तुम से, तुम काई हील रहा है उतना, तो हम बताने चाहते है, past continuous tense और present continuous, दोनों में difference क्या है, दोनों में difference क्या है, अगर sentence का last में देखिएगा, रहा, रही, रहे, अगर है रहेगा, तो present continuous हो जाएगा, और वही अगर मान लिजेगा, थी रहेग तो past का continuous रहेगा, जैसे वे लोग खाना खार रहे थे, past continuous tense, वे लोग मुझे बुला रहे हैं, present continuous tense, ठीक है, मेरी मम्मी मुझे बुला रही थी, रही थी, थी देखके समझा न, past tense उसका continuous tense, सर इसको बनाने का कोई फंडा उंडा बताईएगा, बड़ा लॉजिक तरीका सा ब फर्मुला, पहले subject लाएंगे, subject अगर singular, मतले singular मतले एक, तो उसके संग क्या लगाएंगे, वाज, अगर माली subject मेरा एक से ज़्यादा अगर रहेगा, तो उसके संग where, फिर उसके आद में अगर not रहेगा तो लगाएंगे, या मन में सोचीगा तो लगाएंगे, ने तो ने लगाएंगे, अब ज्यादा काट देगा, examiner काहीं ने समझ रहे हो, ठीक है, उसके संग में क्या करना है, में भरो का चौता फॉर्म लगाएंगे, फिर फुल स्टॉप, फिर object, कोई दिक्कत है, अब इसको बनाने का फंडा क्या है, बनाने का फंडा ये है, वे लोग खाना खड़ी दरहत है, दे, एक स्यादा है, वे लोग, तो क्या लगाएंगे, दे वियर, ठीक है, बाइंग, ठीक है, दे वियर बाइंग, फिर, अब बोलने का मतलब है, मेरी मम्मी मुझे नहीं पीट रही थी, मेरी मम्मी, माई, मदर, वाज, नॉट, बीटिंग, मी, तो गौर कीजिएगा, मैं मादर मेरा सिंगूलर है, इसलिए वाज लगाएंगे, यह मेरा एक से ज्यादा है, तो वेर लगाएंगे, हमेशा स्टूनेट लोग के मन में कुस्टन है, कि वाज वेर रहेगा, चौता फॉर्म रहेगा, तो पास्ट कंटूने टेंस, नहीं तो, अगर यहाँ EZMR के संग, अगर ING लगाएंगे, ING का अगर दोसरा फॉर्म है, जेरन फॉर्म, ठीके, ING को हम लोग जेरन भी काते हैं, ING can also be called the जेरन, ओके, तो नेक्स्ट वीडियो में फिर से निया जोस में, कोई डाउट है मनमा बभू, मुन्ना मुनी तुमको भी बोल जेरन ब看 में कोई जेर वीडियो में, कょई जेर वीडियो में, कि बोलुक।